आप क्या चाहेंगे इतिहास आपको कैसे याद रखें आप मेंसे कोई बता सकता है कि बेद किस ने लिखे थे दुनिया के सबसे पुराने ग्रंथ और आज भी पाँच अजार दसजार साल के बाद भी दुनिया को रास्ता दिखेने के सामर्थ रखते हैं आपको मालूम है बेद किस ने लिखे थे अगर इतने बड़े रचैता का नाम हमें मालूम नहीं है इतिहास में कहीं दर्ज नहीं है तो मोदी तो क्या है एक छोटी सी चीज है इतिहास में नाम अंकित करने के लिए न मोदी पैदा हुआ है न मोदी का वो मकसद है और मैं नहीं चाहता हूं मोदी को लोग उन 700 करोड देशवासियों की तरही एक माने उससे ज़्यादा मानने की जरूरत नहीं है आपको टीचर का काम मिला होगा आपको ड्राइवर का काम मिला होगा आपको व्यापार का काम मिला होगा आपको खेती का काम मिला होगा मुझे ये काम मिला है उससे ज़्यादा कुछ नहीं है मैं नहीं चाहता हूँ इतिहास में अमर होने के नहीं है अगर मकसद है तो मेरा देश अजरा अमर है दुनिया याद करे तो मेरे देश को याद करे मेरे देश के भविश्य को देखे मेरे देश के लिए दुनिया गर्व से कहें ये एक देश है जो मानव कल्यान का रास्ता दिखा सकता है विश्वक और संकटों से भार निकालने का सामर्त इस धर्ती में है ये दुनिया को पता चले मोधी की छबी चमकाने में मुझे इंटरेस्ट नहीं है हिंदुस्तान की ऑने में मुझें है कि अजुक्तान की पाने में मुझे बोड़ी शेघरल की ओंद बगी की जएगाइएएएएएएएएएएएएएएएएएए